हालो फ्रेंट्स, आज हम कट्वर्क डेकोरेटिव प्लेट बना रहे हैं सबसे पहले हम मूल्डिट लेंगे और उसे रोल कर लेंगे मैंने पेपर पे इक डिजाइन ड्रॉ करके रखा है उसी डिजाइन को मैं हम मूल्डिट पे रखके कट कर लूँगी आप चाहें तो कोई भी शेप कट कर सकते हैं मैंने मूल्डिट पया कर क क यूँगी झाल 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 एजस को हम तेलकम पाउडर की हिल्प से थोड़ा स्मूथ फिनिशिंग दे देंगे कुकी कटर की हिल्प से मैं यहाँ पे कुछ कट आउट्स निकाल रही हूँ कुकी काल झाल कुकी कटर की हेल्प से कट आउट्स कर लिया हैं अब हमें इसे पुरा ड्राय होने के लिए छोड़ देना हैं मैं यहाँ पर बेस पे जैसो अपलाय कर रही हूँ अब चाहें तो वाइट अक्रेलिक कलर भी यूज कर सकते हैं जैसो कंप्लीटली ड्राय हो चुका है अब मैं यहाँ पर फ्लैश टिंट कलर यूज कर रही हूँ बेस कलर ड्राय होने के बाद अब हम इस पर फ्लोरल पैटर्न डाल देंगे कर रही हूँ आप हैं झाल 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 फ्रेंस आपके घर के ब्यूटी को एन्हांस करने के लिए हमारी कट वर्क डेकोरेटिव प्लेट रेडी है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेर जरू करेगा द में तायो पर रही होत्र रही है ओने रेडरी बित्लेश में सब्सक्राइब के लाइक, सब्सक्राइब निए्